नमस्कार दोस्तों, GRY 2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज हम कंप्यूटर के फंडामेंटल के क्वेश्चन करने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के दृष्टि से। तो सबसे पहला क्वेश्चन, वो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को स्वीकार कर सकती है और डेटा प्रोसेस करती है तथा आउटपुट उत्पन्न करती है और परिणामों को भविष्य में प्रयोग के लिए स्टोर करती है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट का सही आंसर है वो है यहाँ पे कंप्यूटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर के संबंध में कंप्यूटर के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो एक, यह एक लॉजिकल मशीन है और सूचना प्रोसेस करती है, इससे जो भी सूचना स्टोर की है उस पहुंच सकता है, इसमें कोई भी भावावेग नहीं होता है, इसकी अपनी कोई भी भावना या चाहत नहीं होती, यह एक अप्रतिबंधित ढंग से अपनी सूचना तक पहुंचाता है। तो यहाँ पे ये जो सही आंसर है इसका सेकंड का डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके कंप्यूटर के सभी कंपोनेंट या तो डैश डैश हैं। तो यहाँ पे सभी कंपोनेंट जो होता है वो क्या होता है, hardware and software. Next, in computer users are also now, computer में यूजर को भी कहा जाता है, तो कंप्यूटर को यूजर को कहा जाता है ह्यूमन वेयर। तो इसका सही आंसर है ए। फाइव नंबर क्वेश्चन, प्रोग्राम के निर्देशों को बाइनरी में दर्शाया गया है और डैश डैश में संग्रहित किया गया है, जिसमें वे सीपीयू द्वारा प्राप्त डिकोड और निष्पादित किए गए हैं। तो पांचवें का सही आंसर है यहाँ पे ए, कौन से मेमोरी में। फिर आता नेक्स्ट, कोई भी व्यक्ति कंप्यूटर साक्षर कहलाता है यदि वो सक्षम हो केवल। तो सिक्स का सही आंसर है यहाँ पे आवश्यक एप्लीकेशनों को चलाने में, तो रन नीड बेस एप्लीकेशन। तो सही आंसर है इसका सिक्स का ए। नेक्स्ट, एक डैश डैश दिखाता है कि कैसे परिचालन विशेषताओं को एक साथ जोड़ा जाता है तथा कंप्यूटर को साकार करने में योगदान देता है। तो सातवें का सही आंसर है यहाँ पे डी, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन। एक कंप्यूटर सिस्टम की वैचारिक डिजाइन और मौलिक परिचालन संरचना है। तो यहाँ पे इसका होता है सही आंसर डी, कंप्यूटर आर्किटेक्चर। निम्नलिखित में से कौन सा बायोस का सही पूर्ण रूप है? बायोस की यहाँ पे जो फुल फॉर्म होती है basic input output system, basic input output system. इसका सही आंसर है सी। नाइन्थ का हो गया सी। नेक्स्ट, आपके सिस्टम को बूट करने के बारे में निर्देश इसमें संग्रहित किए जाते हैं। तो बूट करने के लिए जो निर्देश, जो इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं वो जो दिया जाता है बायोस में, basic input output system. Next, computer chips के निर्माण में किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? कंप्यूटर चिप्स जो होते हैं उसमें जो यूज किया जाता है उससे किया जाता है सिलिकॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी चौथी पीढ़ी के ट्वेल्व नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी चौथी पीढ़ी की प्रोग्रामिंग भाषा है? फोर्थ जनरेशन की जो प्रोग्रामिंग जो भाषा होती है वो होती है यहाँ पे एसक्यूएल, स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज। तो बारहवें का आंसर है सी। नेक्स्ट, एक संगणक के घटकों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे आप आराम से इस क्वेश्चन को रीड करना है, यहाँ पे बड़ा क्वेश्चन है, बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे तेरहवें का जो सही आंसर होगा यहाँ पे डी होगा, वन टू थ्री और four. Forty number, process data is now as, process data को किस रूप में जाना जाता है? तो प्रोसेस डेटा को किस रूप में जाना जाता है? Information. Next, what is full form for USB? USB की जो स्टैंड है यूनिवर्सल सीरियल बस। तो यहाँ पे जो पंद्रहवें का जो सही आंसर है यहाँ पे बी है, यूनिवर्सल सीरियल बस। तो यहाँ पे ये बस होगा B U S, printing mistake हो गई। सोलह number question, which of this is not a hardware component? इनमें से कौन सा हार्डवेयर का कंपोनेंट नहीं है? तो यहाँ पे देख सकते हो हार्डवेयर जो होता है इसमें से ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है जैसे विंडो सेवन, विंडो एट वगैरह वो है, तो उसके अंतर्गत आता है। तो ये जो होता है हार्डवेयर के अंतर्गत नहीं आता है। तो सोलहवें का आंसर है बी। कंप्यूटर में एक शब्द का आकार होता है। कंप्यूटर में the size of the word in computer is, computer में एक शब्द का आकार जो होता है वो होता है यहाँ पे fix in computer but various among different computer. एक कंप्यूटर में निश्चित है लेकिन विभिन्न कंप्यूटर के बीच भिन्न होता है। तो सत्रहवें का सही आंसर है डी। निम्नलिखित में कौन से सीपीयू के घटक हैं? तो सीपीयू के जो घटक होते हैं वो होते हैं एएलयू और कंट्रोल। सीपीयू का पूरा नाम, सीपीयू की पूरी फुल फॉर्म जो होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, उन्नीसवें का ए। इनमें से कौन सी सीपीयू को आंतरिक भंडारण प्रदान करता है? तो बीसवें का सही आंसर है ए रजिस्टर। इक्कीसवां, संपादित किए जाने वाले चार कार्य क्रमशः प्राप्त करना और कुशल परिवर्तन एवं उत्पादन मतलब परिमाण प्रदान करना। तो 21 का सही आंसर है यहाँ पे बी, डिकोड करना। पोर्ट, डिजिटल कैमकोर्स, ब्रा हार्ड डिस्क तथा अन्य युक्तियों को जो उच्च हस्तांतरण दरों से लाभान्वित हो सकती है को संयोजित करने के लिए फाइलों को हस्तांतरित करने हेतु प्रयुक्त होता है। तो यहाँ पे जो पोर्ट यूज की जाती है ट्रांसफ़र करने के लिए, तो 22 का जो होता है फायरवेयर, फायर वायर, बाईसवें का डी। तेईसवा, डेटा प्रोसेस चक्र में कौन सा क्रम सही है उसको पहचानना है। तो तेईसवें का सही आंसर है यहाँ पे डी, इनपुट स्टेट, प्रोसेसिंग, फिर स्टोरेज और फिर आउटपुट। चौबीसवा, निम्नलिखित में से सीपीयू का कौन सा घटक सिस्टम को सीधे ही एग्जीक्यूट करने के लिए जिम्मेदार होता है? तो चौबीसवें का सही आंसर है यहाँ पे बी, कंट्रोल यूनिट। निम्नलिखित में से कौन सा वेध पैमाना सीपीयू की गति को नहीं दर्शाता है? तो 25 का जो सही आंसर है यहाँ पे डी, बाइट।
एम आई पी एस का अर्थ, एम आई पी एस का जो फुल फॉर्म स्टैंड जो होती है ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर है यहाँ पे B million instruction instruction per second. Twenty seven accumulator is integral component of, accumulator का समकालिक घटक है। ट्वेंटी सेवन का सही आंसर है यहाँ पे ए सी पी यू। सी पी निम्नलिखित में से कौन सा सेंट्रल प्रोसेस यूनिट का भाग नहीं है? जो सीपीयू का जो भाग नहीं है वो है यहाँ पे random access memory RAM. Program counter register एक अनिवार्य भाग है, तो यहाँ program counter register integral part. तो ट्वेंटी नाइन का जो सही आंसर है यहाँ पे सी कैश मेमोरी। निम्नलिखित में से किस मेमोरी में सीपीयू की सीधी पहुंच एक्सेस होती है? सीधी पहुंच मतलब डायरेक्ट एक्सेस जो करता है, तो थर्टी का सही आंसर है यहाँ पे ए रैम। निम्नलिखित में से सीपीयू का कौन सा भाग एलयू क्रियाविधि के दौरान अस्थायी रूप से आंकड़ों का संग्रह करता है? अस्थायी मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं टेम्पररी स्टोर जो होता है। थर्टी वन का सही आंसर है सी रजिस्टर। निम्नलिखित में कौन सा विकल्प सीपीयू मेमोरी में शामिल नहीं है? सीपीयू मेमोरी में जो शामिल नहीं है वो है scratch pad and memory and cache memory. तो आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।